नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सही होंगे। Welcome to kartavya classes। और आज का टॉपिक है कंप्यूटर साइंस का है, class 12th का। कुछ कुछ क्वेश्चन जो मैंने mcq बनाए हैं उनका कुछ आंसर भी है। ये है data structure से रिलेटेड। तो चलिए क्वेश्चन को शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, minimum number of field in each node of double, double link list is. तो डबल लिंक लिस्ट का मतलब होता है एक से ज़्यादा। इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन बी 3। दूसरा क्वेश्चन है, a graph in which all vertical have equal degree is known as complete graph, क्योंकि कंप्लीट ग्राफ तभी कहलाता है। तीसरा क्वेश्चन है, a vertex of in degree 0 in a direct graph is called. तो जो डायरेक्ट ग्राफ होता है उसको क्या बोलते हैं? एस लिंक बोलते हैं। ठीक है, उसी तरह से चौथा क्वेश्चन क्या है, a graph is a tree if and only if. एक ग्राफ ट्री तभी कहलाता है जब उसमें कोई साइकिल बना नहीं रहता। ठीक है, तो इसका दूसरा ऑप्शन हो जाएगा, सही हो जाएगा, कंटेन नो साइकिल। अगर ये साइकिल हो गया तो वो ट्री नहीं कहलाएगा। जैसे ट्री में कोई साइकिल दोबारा रिपीट एंडिंग और जो स्टार्टिंग नोड होता है वो दोबारा मिल नहीं सकता है। इसी तरीके से जो ट्री वाले ग्राफ होते हैं उसमें कोई साइकिल नहीं होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा कंटेनिंग नो साइकिल। ठीक है, अब आते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन में, the element of a link list are store. ठीक है, लिंक लिस्ट का जो एलिमेंट होता है वो कहाँ पे स्टोर होता है? पहला ऑप्शन आपका in a structure, in an array, anywhere the computer has space for them, या इन कॉन्टिग्यूअस मेमोरी लोकेशन। तो इसका सही सही आंसर है anywhere the computer has space for them. जहाँ इसको स्पेस दिया जाएगा वहाँ पे ये स्टोर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number 6, a parenthesis checked program would be best implied using. सबसे अच्छा कौन सा है? तो होता है उसका स्टैक, एस टी ए सी की। तो लिस्ट, लिस्ट कैसे बनता है? जैसे 1 2 3 4 ऐसे बनता है। क्यू का बोलता है क्यू का क्या मतलब होता है? एक के पीछे एक लगना, जिसे हम लोग एटीएम में लगते हैं इसको क्यू बोलते हैं, या असेंबली में लगते हैं उसको क्यू बोलते हैं। और स्टैक बोलते हैं जब कोई एलिमेंट एक के ऊपर रखा जाता है, जैसे प्लेट जो हम लोग घर पे रखते हैं एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, उस तरीके से अगर कोई चीज़ रखा जाता है उसको स्टैक बोलते हैं। क्यू एक के पीछे जब लगा जाता है उसको क्यू बोलते हैं। इसी में आता है फीफो लीफो वाला कंसेप्ट, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा C stack. To perform level order transfers on a tree which of the following data structure will be required. किस तरह का होता है तभी मैंने बताया आपको, क्यू टाइप का होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा क्यू। क्वेश्चन नंबर एट है, which of the following data structure is required to convert arithmetic expression in infix to equivalent postfix notation. Prefix और इनफिक्स ये मैंने, अ, बताया है। तो प्रीफिक्स, इनफिक्स और पोस्टफिक्स तीस तरह का फिक्स होता है। तो इनफिक्स मतलब होता है कि, अ, जो नंबर के बीच में लगा जाता है, जैसे x प्लस वाई, तो प्लस वाला कंसेप्ट में इनफिक्स होता है। पोस्टफिक्स जो बाद में लगता है, जैसे एक्स वाई प्लस, ठीक है। और प्रीफिक्स मतलब प्लस एक्स वाई, इस वाले कंसेप्ट को। तो इसमें एक भी कंसेप्ट इस तरह से नहीं है, तो इसका नन ऑफ these होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर चलते हैं। A binary tree in which all the levels except the last have maximum number of node and all nodes in the last level have only one child, it is be its left child name is the complete binary tree. ठीक है, इसका होगा complete binary tree. Question number ten है, which of the following data structure is more appropriate for the implementing quick sort iteration, है ना। तो क्विक सेट के लिए होता है स्टैक, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा स्टैक। इलेवेंथ नंबर है, the number of edge in complete graph of n vertex is. कोई भी कोई ग्राफ बना जाता है उसका कंप्लीट नंबर निकालने के लिए एक फार्मूला होता है जिसको बोलते हैं n into n minus one divide by two. तो ये वाला ऑप्शन मिलेगा आपको ऑप्शन बी में, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if two tree have same structure and but different node containing they are called. तो उसके क्या अगर दोनों सेम सेम रहेगा तो उसको हम सिमिलर बोल सकते हैं, ठीक है। सिनोनिम्स अलग होता है जो ग्रामर पढ़ते हैं, ज्वाइंट जुड़ा हुआ रहता है, इक्विवेलेंट मतलब बराबर, लेकिन सिमिलर का मतलब होता है जब दो ट्री सेम स्ट्रक्चर होता है, स्ट्रक्चर सेम होना चाहिए उसका, तो इसको बोलते हैं सिमिलर। इसका ऑप्शन हो जाएगा डी सिमिलर।
ठीक है, तेरह क्वेश्चन नंबर है, if two tree have same structure and node containing they are called equivalent tree. यहाँ पे क्या हो गया, इक्विवेलेंट ट्री। अब आते हैं fourteen number question, find the location of given item in collection of item is called searching. तो ये टेक्निक होता है किसी भी, हम्म, हम्म, चीज़ को सर्च करने के लिए, नंबर को सर्च करने के लिए सर्चिंग टेक्निक होता है, बबल सॉर्ट होता है, तो ये टेक्निक है। तो इसमें आता है सर्चिंग टेक्निक। नेक्स्ट क्वेश्चन है the time complexity of quick sort. अभी बताएँ bubble sort, quick sort, searching technique. एक और टेक्निक होता है क्विक सॉर्ट, इसका एक फार्मूला होता है जिसको बोलते हैं ओ एन लॉग एन। ठीक है, तो इसका ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा option D N log N. Question number sixteen है, quick sort is known as. Quick sort का एक और कौन सा नाम है, partition and exchange sort. Partition मतलब छोटे छोटे भाग में उसको बांटना और फिर इसको एक्सचेंज करना। आग-, अगर जो, जो बड़ा नंबर है जिसको छोटे नंबर से कंपेयर करते हैं तो बड़े वाले ऊपर चले जाते हैं, छोटे वाले नीचे आते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर है seventeen, sorting is a good use for alphabeticized a large list name of radix. इसका ऑप्शन सी हो जाएगा radix. The total number of comparisons in bubble sort is N log N, जो अभी थोड़ी देर पहले बताएँ। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का डिस्कशन अभी थोड़ा देर पहले किया था, लीफो फीफो। लीफो का मतलब होता है लास्ट इनपुट फर्स्ट आउटपुट, और फीफो का मतलब होता है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। ठीक है, तो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट होता है क्यू में और लास्ट इन फर्स्ट आउट होता है स्टैक में। ठीक है, जो वही बताया मतलब स्टैक मतलब जो आप कि जैसे प्लेट को रखा जाता है उसको स्टैक बोलते हैं। जो सब जो वाला प्लेट सबसे लास्ट में रखाता है वो सबसे पहले निकलता है। ठीक है, लेकिन जो क्यू होता है, जो असेंबली में हम लोग लगते हैं या, अ, एटीएम के बाहर लाइन लगते हैं, तो जो पहले आता है वो पहले जाता है, उसको बोलते हैं फर्स्ट इनपुट फर्स्ट आउटपुट। तो इसका होता है फर्स्ट इनपुट फर्स्ट आउटपुट। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर है question number twenty, new node are added to the black of queue, sorry back of queue, मतलब क्यू के पीछे लगा जाता है, नोड बोला जाता है। जैसे एक नोड होता है, एड्रेस होता है और एक में डाटा रखा जाता है। समझो एक बॉक्स है, एक बॉक्स में दो, एक बॉक्स को दो भाग में बांटा गया, पहला को एड्रेस, दूसरा को नोड। ठीक है, तो बैक वाले जो होता है पीछे वाला पोर्शन उसमें जोड़ा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the term push and pop is related. Push और पॉप किसमें होता है? तो स्टैक में होता है, ठीक है। पुश का मतलब होता है इंसर्ट करना, पॉप का मतलब होता है बाहर निकालना। तो पुश और पॉप होता है उसमें। तो अगर कोई जैसे कोई हम लोग प्लेट रखते हैं एक के ऊपर, उसको पुश बोला जाता है। एक प्लेट जब बाहर निकालते हैं उसको बोला जाता है पॉप। तो ये नंबर के साथ भी होता है। क्वेश्चन नंबर 222 है, which of the following is application of stack. अभी थोड़ा देर पहले स्टैक का एप्लीकेशन मतलब एप्लीकेशन कहाँ पे यूज होता है, फाइंडिंग ऑफ फैक्टोरियल। फैक्टोरियल का भी होता है, जैसे 2 का फैक्टोरियल कैसे निकालते हैं, 2 इंटू वन, फोर का factorial four into two into one back जाते हैं। टावर, इनफिक्स टू पोस्टफिक्स सही बताएं तो ये सारे हैं इसके। तो all of these. The operation of processing each element in list is known as, इसे क्या बोलते हैं, ट्रांसफर। तो ये हो गया ट्रांसफर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the situation when, when in a list start equal to none is underflow, ठीक है, तो ये हो गया इसका अंडरफ्लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following are two way list, जिसमें दो लिस्ट होता है उसको बोलते हैं ट्रांसवर्स। तो नाम से पता लगता है कि टू वे मतलब दोनों तरफ जा-, जाने वाले, तो हो गया लिस्ट ट्रांसवर्स, ठीक है। Which is the pointer associated with available list, pointer मतलब जो एड्रेस को बताता है उसको बोलते हैं पॉइंटर। इसका आंसर होता है avail, A V A I L. Which of, next question है, which of the following data structure can not store non homogeneous element. Non homogeneous का मतलब जो एक तरह का होता है उसको बोलते हैं होमोजीनियस, नॉन होमोजीनियस मतलब जो एक तरह का एलिमेंट नहीं होता है। जैसे अगर नंबर की बात करें तो नंबर कॉम्प्लेक्स नंबर भी हो सकता है, ऑड नंबर, इवन नंबर, बहुत तरह का नंबर हो सकता है। लेकिन अगर इसको होमोजीनियस से बोलें तो जितना भी इवन नंबर होता है वो सारे होमोजीनियस में आते हैं, एक कैटेगरी में आते हैं। तो इस तरह को बोलते हैं एरे। तो इसका आंसर हो जाएगा array. Which of the following is non linear data structure, जिसका नॉन लीनियर data structure होता है। तो अभी पीछे वाले क्वेश्चन में मैंने डिस्कस किया था कि जो, जो साइकिल के फॉर्म में रिपीट नहीं करते हैं उसको बोलते हैं ट्री। तो यही होता है नॉन लीनियर, जो ल-, मतलब सीधा नहीं होता, एक तरह का फॉलो नहीं करते हैं, तो हो गया ट्री। तो ट्री का हो गया आंसर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 29, to represent in hierarchical relation between element which data structure is suitable. तो इसका ट्री, अभी थोड़ा देर पहले सेम क्वेश्चन है ये, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन है इसका, identify the data structure which allow deletion at both end to the List but insert in only end, मतलब दोनों तरीके, दोनों इसके फर्स्ट वाले पोर्शन और नोड का दोनों तरह से आगे और पीछे दोनों तरह से आप उसको डिलीट कर सकते हैं, लेकिन इंसर्ट कर सकते हैं इसका वन एंड से, इसको बोलते हैं इनपुट रिस्ट्रिक्शन डी क्यू। ठीक है, तो ये कुछ क्वेश्चन थे, तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है, या डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इसका पीडीएफ नीचे डाल दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरह का क्वेश्चन आप इस चैनल चैनल के माध्यम से पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो आज का जो है सेशन वो यहीं पे ख़त्म होता है। और आप देख सकते हैं मल्टीपल चॉइस कोई data structure का है ये, तो क्लास ट्वेल्व का अभी एग्ज़ाम होने वाला है। इस तरह के सारे क्वेश्चन एक एक नंबर mcq क्वेश्चन आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए चैनल में बने रहें और देखें नए नए वीडियो के लिए। और वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें, खास करके ये जो झारखंड बोर्ड का है तो आप यहाँ से झारखंड बोर्ड के क्वेश्चन सारे ले सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।